दोस्तों अगर आप यूट्यूब पर या गूगल पर कोई ऐसी क्रीम खोज रहे हैं जो कि आपके शरीप पर सरजरी के बाद या फिर जल जाने के बाद या फिर किसी पिकाद चोट लगने के बाद जो अंचाहे दाग छोड़ जाते हैं उसको हमेशा हमेशा के लिए खतम कर दे तो ये वीडियो आपके लिए है इस वीडियो में आशे बात करने वाला हूँ कि अगर किसी विक्ति की सरजरी हुई है सरजरी के बाद जो कुछ दाग वहाँ पर छूड़ जाते हैं इसकिन अगर जल गई हो जलने के बाद जो सफेद दाग छूड़ जाते हैं या फिर आपको कोई चोट लग गया हो चोट लगने के बाद चोट ठीक होने के बाद जो एक दाग छूड़ जाते हैं उन दाग को खतम करने के लिए जो क्रीम इस्तिमाल की जानी चाहिए उसी क्रीम के बारे में मैं इसी वीडियो में बात करने वाला हूँ दोस्तों ये वीडियो पूरा देखें ये वीडियो खतम होते होते आपके लिए काफी जादा यूस्फुल हो सकती है देखिए मैंची स्क्रीन को बारे आपसे बात करने वाला हूं वह एक हरबल क्रीम है जिसका कोई भी साइड डिफेक्ट नहीं दिखेगा आपको और सबसे अच्छी चीज वह एक बहुत ही अच्छी कंपनी मैंकाइंड कंपनी की दवा है उसका नाम है स्केर इन क्रीम का इस्तिमाल आप हर उस दाग पर कर सकते हैं जो की सरजरी के बाद या फिर जल जाने के बाद या फिर चोट लगने के बाद आपके शरीप पर आ जाते हैं देखिए अगर बात किया ज होते हैं तीन दवाईयां होती है पहला होता है एलियम कोबा एलियम कोबा एक जो है अगर आम बहुत करें तो इसे हम प्यास कहते हैं यह प्यास का एक्स्ट्रैक्ट होता है और इसका जो में काम होता है वह होता है हमारे इसकिन के कलर को गढ़ा करना हमारे जो इसकिन जलने क इसको यह ठीक करती है। तो हेपारन सोडियम को ठीक कर देती है। अब होती है यह होती है यह बहुत ही सुपा बेकलती है। तो यह तीन दवाइं जो होती ही, यह बहुत ही शूपब एक्सीड़न्ट हो गया है और सही हुआ उनका छो जाय तो आप इस दवा का इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन आपको बता दो कि मैं या मेरा चैनल आपसे कभी भी नहीं कहता है कि आप किसी भी दवा का इस्तिमाल डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की बगएर करें लेकिन मैं खुद एक फार्मासिस्ट हूं और फार्मासिस्ट होने कि लाते हैं मैं सिर्फ और सिर्फ आपको दवाओं के बारे में एजुकेट मार्ट कर रहा हूं आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दें और अगर आप में चनल पर पहली बार आए हैं तो यह चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें इस चैनल पर मैं दवाओं और स्वास्तमंदित वीडियो बनाता रहता हूं अगर आप ऐसी वीडियो में किसी और इंफर्मेशन के साथ में अब तक लिए सभी दोस्तों का सभी वीवर्स का बहुत बहुत धन्यवाद